Welcome to civil services study, welcome back. UPSC civil सेवा की टेस्ट सीरीज चल रही थी। अगला टेस्ट लगाते हैं, टेस्ट नंबर 338, और इस टेस्ट में हम फोकस करेंगे चिकित्सा प्रौद्योगिकी और रोबोटिक्स पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है यूपीएससी सिविल सेवा की दृष्टि से। तो आज हो गई है 17 मई 2020 और लगाते हैं टेस्ट नंबर 1 इस टेस्ट का। स्नेक रोबोट, स्नेक रोबोट अथवा single actuator wave like robot के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए, स्नेक रोबोट एक थ्री डी प्रिंटेड रोबोट है। ये तरंग के आकार में गति करता है और आपकी आंत में प्रवेश करने में सक्षम है ये। तो कितना छोटा होगा ये, तो करेक्ट है बिल्कुल। ये थ्री डी प्रिंटेड रोबोट है, स्नेक रोबोट, वेव लाइक गति करता है, ये तरंग के आकार में गति करता है और मनुष्य की आंत में प्रवेश करने में सक्षम है। और आ, हाल ही में आने वाले दिनों में जो है आपकी आंत में जो डाइजेशन की प्रोसेस होती है उसकी रियल वीडियो दिखाएगा ये। तो देखिए, स्नेक रोबोट अथवा single actuator wave like robot एक थ्री डी प्रिंटेड रोबोट है जो तरंग के आकार में गति करता है। और स्नेक रोबोट चिकित्सा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। यह रोबोट मनुष्य की आंत में प्रवेश करने में सक्षम है। जल्द ही इसका उपयोग जो है डाइजेशन सिस्टम मतलब पाचन तंत्र के भीतर की रियल टाइम वीडियो देखने में किया जा सकेगा। क्वेश्चन नंबर 2 है, लक्ष्मी रोबोट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला बैंकिंग रोबोट है लक्ष्मी रोबोट, सभी को पता होगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित भारत का पहला बैंकिंग रोबोट है, तो इसको तो करेक्ट कर देते हैं। ये नई दिल्ली स्थित सिटी यूनियन बैंक द्वारा लॉन्च किया गया है और ये खाते में शेष राशि, जमा राशि, फिक्स डिपॉजिट भुगतान जैसे प्रश्नों का उत्तर देने में सक्षम है। इनमें से कोई भी गलत नहीं है, कहने का मतलब है डी का। देखिए, एक तो पक्का गलत है इसमें, और वो कौन सा गलत है? नई दिल्ली स्थित सिटी यूनियन बैंक द्वारा लॉन्च नहीं किया गया है, गलत है। तमिलनाडु में एक गांव है, वहाँ पर एक सिटी यूनियन बैंक है, उसके द्वारा लॉन्च किया गया है ये। दूसरा वाला गलत है, ए करेक्ट, सी करेक्ट। तो देखिए, लक्ष्मी भारत का एक पहला बैंकिंग रोबोट है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई पर आधारित है। इस बैंकिंग रोबोट में उपभोक्ताओं से सीखने की भी क्षमता है, मतलब आप लोग जब बैंक में जाओगे तो आपसे भी कुछ ना कुछ सीख सकता है ये। अब देखिए, यह है कुंभकोणम स्थित सिटी यूनियन बैंक द्वारा लॉन्च किया गया है। कुंभकोणक, कुंभकोणम एक गांव है छोटा सा तमिलनाडु का। अब देखिए, यह खाते में शेष राशि, जमा राशि, फिक्स्ड डिपॉजिट, भुगतान जैसे प्रश्नों का उत्तर देने में सक्षम है। यह विनियम यह विनिमय दरों जैसी जानकारी का रियल टाइम अपडेट देने में भी सक्षम है। यह सभी अंग्रेजी भाषा में जवाब देता है, यह अभी अंग्रेजी भाषा में जवाब देता है। आगे इसे क्षेत्रीय भाषाओं में भी जवाब देने में सक्षम बनाया जाएगा।
तीसरा प्रश्न है, रोबोटिक्स के अनुप्रयोगों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। देखिए, रोबोटिक्स के माध्यम से बैंकिंग को आसान बनाया जा सकता है। इनकी सहायता से शल्य चिकित्सा को अधिक आसान और कम जोखिमपूर्ण बनाया जा सकता है। इनकी सहायता से पर्यावरणीय जोखिमों को कम किया जा सकता है और एग्रो रोबोट की सहायता से कृषि को सरल और अधिक उत्पादक बनाया जा सकता है। तो ये तो ऐसे स्टेटमेंट है कि पढ़ के ही लग रहा है कि हाँ भाई सारे के सारे करेक्ट होने चाहिए। डी हो जाएगा इसका उत्तर। तो देखिए, उपरोक्त सारे के सारे कथन जो है वो करेक्ट हैं। रोबोटिक्स मानव जीवन में बहुत उपयोगी तकनीक है। इसकी सहायता से कठिन कार्यों को उच्च शुद्धता के साथ सरल और सरल कार्यों को अति सरल बनाया जा सकता है। सॉफ्टवेयर रोबोटिक्स के माध्यम से बैंकिंग को आसान बनाया जा सकता है। भारत में सबसे पहले एक साथ 200 सॉफ्टवेयर रोबोट तैनात करने का श्रेय आईसीआईसीआई बैंक को जाता है। इनकी सहायता से शल्य चिकित्सा को अधिक आसान और कम जोखिमपूर्ण बनाया जा सकता है। इनकी सहायता से पर्यावरणीय जोखिमों को कम किया जा सकता है। नैनो रोबोट का उपयोग तेल के फैलाव और डिसएम्बल्ड डिसअसेंबल्ड प्रदूषकों को विशेष रूप से बायोडिग्रेडेबल प्रदूषकों के प्रभाव को कम करने के लिए किया जा सकता है। और साथ ही परमाणु संयंत्रों में परमाणु कचरे से निपटान में रोबोट का इस्तेमाल किया जा सकता है, जो खतरनाक विकिरण के संभावित जोखिम से परमाणु संयंत्र में व्यावसायिक श्रमिकों को बचाता है। एग्रो रोबोट की सहायता से कृषि को सरल और अधिक उत्पादक बनाया जा सकता है। इसकी सहायता से खेत जोतना, सही समय पर और सही मात्रा में खेतों की सिंचाई, मृदा की गुणवत्ता की जांच आदि महत्वपूर्ण कार्यों को किया जा सकता है, जो कि कृषि के लिए अधिक उत्पादक सिद्ध होगा। देखिए, इन टेस्टों से न केवल प्रारंभिक परीक्षा की आपकी तैयारी हो रही है, अगर ये स्टेटमेंट आप रोबोटिक्स से संबंधित कोई प्रश्न पूछा जाता है उसी में अगर डाल दिया आपने तो पंद्रह में से छः नंबर दे देगा आराम से, छः साढ़े छः अगर आपकी राइटिंग सही है, वर्तनी की गलती कम है तो। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, टेली रोबोटिक्स के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। तो चार हैं, इनमें से तीन तो गलत हैं, एक ही सही होगा। तो क्या टेली रोबोटिक्स क्या है? टेली रोबोटिक्स का वह क्षेत्र जिसमें टेलीफोन सेवाएं रोबोट के माध्यम से उपलब्ध कराई जाती हैं, गलत है। इसके अंतर्गत मोबाइल फ़ोन का निर्माण रोबोट्स के द्वारा कराया जाता है, गलत है। यह रोबोट रोबोटिक्स का वह क्षेत्र है जिसके अंतर्गत मशीन को एक सक्षम रोबोट में बदला जाता है, ये भी नहीं है। रोबोटिक्स का वह क्षेत्र जिसमें दूर से नियंत्रित की जा सकने वाले अर्ध स्वायत्त रोबोट आते हैं, इसी को बोलते हैं टेली रोबोटिक्स। तो देखिए, रोबोटिक्स का वह क्षेत्र जिसमें दूर से नियंत्रित किए जाने वाले अर्ध स्वायत्त रोबोट आते हैं। इन रोबोट्स का नियंत्रण मुख्यतः वायरलेस नेटवर्क जैसे कि वाईफाई हो गया, ब्लूटूथ हो गया और डीप स्पेस नेटवर्क के माध्यम से किया जाता है। ये दो प्रमुख उप क्षेत्रों टेली कौन से हैं दो प्रमुख उप क्षेत्र? टेली ऑपरेशन और टेली टेली प्रेसेंस का एक संयोजन है। टेली रोबोट द्वारा ऐसे क्षेत्रों में भी कार्य किया जा सकता है जहां मानव अत्यधिक दूरी, जोखिम और अगम्यता के कारण उपस्थित नहीं हो सकता।
इस तकनीक का उपयोग अंतरिक्ष, समुद्र, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और टेलीमेडिसिन आदि क्षेत्रों से संबंधित अध्ययनों और अनुसंधान में सक्षम और प्रभावी रूप में किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में यूनिसेफ और W H O World Health Organization ने भारत को याज याज मुक्त घोषित किया है। इस बीमारी से संबंधित लक्षणों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, यह मुख्यतः हड्डी, त्वचा तथा उपास्थि को प्रभावित करने वाली एक संक्रामक बीमारी है। कौन सी? याज। इससे साठ वर्ष से अधिक के लोग सर्वाधिक प्रभावित होते हैं। यह विषाणु जनित रोग है। कौन सा करेक्ट है इसमें? याज। देखिए, याज जो है वो विषाणु जनित रोग नहीं है, बैक्टीरियल जीवाणु जनित रोग है। तो एलिमिनेट करिए थर्ड को। और साठ वर्ष से अधिक के लोग नहीं प्रभावित होते इससे, पंद्रह वर्ष से कम आयु के बालक प्रभावित होते हैं इससे। तो दूसरे को भी काट दीजिए, पहला वाला सही है केवल। तो देखिए, हाल ही में यूनिसेफ तथा डब्ल्यू एच ओ ने भारत को याज मुक्त घोषित किया है। यह लक्ष्य भारत ने वर्ष 2020 से पहले प्राप्त कर लिया है, जो कि डब्ल्यू एच ओ द्वारा घोषित किया गया था। यह मुख्यतः याज जो है हड्डी, त्वचा तथा उपास्थि को प्रभावित करने वाली एक जीवाणु जनित संक्रामक बीमारी है, न कि विषाणु जनित। अब देखिए, इससे पंद्रह वर्ष से कम आयु के लोग सर्वाधिक प्रभावित होते हैं। तो दूसरा वाला गलत है, तीसरा भी तो गलत है ना, सॉरी फॉर दिस। अब देखिए, गौरतलब है कि यह रोग अधिकतर भीड़ भाड़ वाले ऐसे इलाकों में होता है जहां मूलभूत सुविधाओं की पहुंच बहुत सीमित स्तर स्तर तक होती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत में निर्मित प्रथम लेप्रोसी वैक्सीन के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहली लेप्रोसी वैक्सीन, देखिए, इसे राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान द्वारा विकसित किया गया है, एन आई आई। इसे बिहार तथा गुजरात में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया गया है। ये कुष्ठ रोगियों के आसपास रहने वाले लोगों को लगाया जाता है। तो करेक्ट है बिल्कुल, कुष्ठ रोगियों के आसपास रहने वाले को लोगों को लोगों को लगाया जाएगा वैक्सीन वैक्सीन प्रथम लेप्रोसी वैक्सीन। और पायलट प्रोजेक्ट गुजरात और बिहार के तहत शुरू की गई है और इसे राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान एन आई आई द्वारा विकसित किया गया। तो गलत इसमें से कोई है नहीं, गलत पूछा तो डी हो जाएगा इसका उत्तर, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, उपरोक्त सारे के सारे कथन सत्य हैं। M I P M I P Bharat में निर्मित पहली लेप्रोसी वैक्सीन है जिसे राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान मतलब नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी द्वारा विकसित किया गया है। तो पहला करेक्ट हो गया। इसे बिहार तथा गुजरात में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया गया। दूसरा भी करेक्ट है। यह टीका जो है या वैक्सीन कुष्ठ रोगियों के आसपास रहने वाले लोगों को लगाया जाएगा, इसलिए तीसरा भी करेक्ट है। तो क्या है इसका full form? M I P. M I P मतलब माइकोबैक्टीरियम इंडिकस और प्रेनाई, माइक्रोबैक्टीरियम इंडिकस प्रेनाई, एम आई पी।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में चर्चा में रहे एम सी आर फर्स्ट के संदर्भ में कौन सा सही है? क्या है एम सी आर फर्स्ट? क्या कोविड नाइन्टीन के लिए बनने वाली पहली दवा है? क्या स्वाइन फ्लू और बर्ड फ्लू के एक साथ संक्रमण से बचाव में सक्षम कोई वैक्सीन है? क्या शारीरिक विकलांगता के लिए जिम्मेदार कोई वायरस है या फिर कोई एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक रेसिस्टेंट है? क्या है? तो कोविड नाइन्टीन के लिए बनने वाली पहली कोई दवा नहीं है, ना स्वाइन फ्लू बर्ड फ्लू के लिए सक्षम वैक्सीन, ना शारीरिक विकलांगता के लिए जिम्मेदार वायरस, यह है एंटीबायोटिक रेसिस्टेंट। तो देखिए, हाल ही में भारत में वैज्ञानिकों ने ई कोलाई के एक स्ट्रेन से antibiotic resistant M C R one gene को पृथक किया है। यह जीन एक विशेष एंटीबायोटिक के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता विकसित कर सकता है। उल्लेखनीय है कि कोलिस्टीन वर्तमान में प्रयोग में आने वाली सबसे प्रभावी एंटीबायोटिक्स में से एक है। तो इस तरह के प्रश्न यूपीएससी के फेवरेट हैं, सीधे सीधे पूछ लेता है इस तरह से स्टेटमेंट बना कर के ये क्या है, ये क्या है। जैसे क्रिस्पर सेस नाइन के बारे में पूछा गया था प्रश्न पिछली बार। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ बढ़ते हैं। जीवन रेखा ई स्वास्थ्य परियोजना, जीवन रेखा ई स्वास्थ्य परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसे विश्व बैंक की सहायता से केरल सरकार द्वारा शुरू किया गया है। इसका उद्देश्य इंटीग्रेटेड हेल्थ केयर क्लाउड का निर्माण करना है। सभी सरकारी अस्पतालों का डिजिटलीकरण करने का भी प्रस्ताव है इसमें। जीवन रेखा इलेक्ट्रॉनिक स्वास्थ्य परियोजना बिल्कुल करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, तीसरा वर्ल्ड बैंक ही है या फिर डब्ल्यू एच ओ है, वर्ल्ड बैंक ही है। तो सारे के सारे करेक्ट हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D one two three. तो देखिए उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। जीवन रेखा इलेक्ट्रॉनिक स्वास्थ्य परियोजना केरल राज्य में विश्व बैंक के सहयोग से चलाई जा रही है। इस योजना के मुख्यतः दो अवयव हैं, सार्वजनिक स्वास्थ्य तथा हॉस्पिटल ऑटोमेन हॉस्पिटल ऑटोमेशन मॉड्यूल। इस योजना के तहत इंटीग्रेटेड हेल्थ केयर क्लाउड का निर्माण किया जाएगा तथा सभी सरकारी अस्पतालों का डिजिटलीकरण करने का भी इसमें प्रस्ताव है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, डीप डीप ब्रेन स्टिमुलेटर के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए, डीप ब्रेन स्टिमुलेटर मस्तिष्क के निश्चित भाग में इलेक्ट्रोड्स स्थापित करने वाला यंत्र है और पार्किंसन डिसीज़ के इलाज में डीप ब्रेन स्टिमुलेटर एक उपयोगी यंत्र है। पार्किंसन डिसीज़ पर कल क्वेश्चन बनाया था शायद परसों, तो फिलहाल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
तो देखिए उपरोक्त दोनों कथन जो है वो सत्य हैं। डीप ब्रेन स्टिमुलेटर एक ऐसा यंत्र है जिसकी सहायता से मस्तिष्क के निश्चित भाग में इलेक्ट्रोड स्थापित किए जाते हैं। अब पार्किंसन डिसीज़ के इलाज में डीप ब्रेन स्टिमुलेटर एक उपयोगी यंत्र है। इसके अतिरिक्त यह यंत्र जो है वो डायस्टोनिया, पुराना दर्द आदि बीमारियों के इलाज में भी कारगर है। हाल ही में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र और Sree Chitra Tirunal institute for medical sciences and technology ने डीप ब्रेन स्टिमुलेटर के विकास हेतु समझौता किया है। तो किस किस ने समझौता किया है? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र और Sree Chitra Tirunal institute for medical sciences and technology Thiruvananthapuram ने। क्वेश्चन नंबर दस है, इम्यूनोथेरेपी के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा सही है। इम्यूनोथेरेपी, क्या इम्यूनोथेरेपी कोई ऐसी टेक्निक है जो कैंसर के उपचार में प्रयुक्त होती है? क्या इम्यूनोथेरेपी एक यूनानी चिकित्सा पद्धति है? क्या इम्यूनोथेरेपी इसमें अंतःशिरा विधि नहीं प्रयुक्त की जाती और इस पद्धति में दुष्प्रभावों का अभाव होता है? क्या है इम्यूनोथेरेपी? तो यह तकनीक कैंसर के उपचार में प्रयुक्त होती है, ये करेक्ट है। तो देखिए इम्यूनोथेरेपी एक जैविक उपचार तकनीक है जो कैंसर के इलाज में मददगार है। यह कैंसर से लड़ने के लिए शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत बनाती है। शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली श्वेत रक्त कोशिकाओं और लसिका तंत्र के ऊतकों और अंगों से मिलकर बना होता है। इम्यूनोथेरेपी को अंतःशिरा, मौखिक, स्थानिक और सीधे मूत्राशय आदि विधियों से दिया जा सकता है। दिया होगा ना। अब देखिए इम्यूनोथेरेपी के कई दुष्प्रभाव देखने को मिलते हैं, जैसे दर्द, खुजली, शरीर पर लाल चकत्ते पड़ना, सांस लेने में कठिनाई, उच्च या निम्न रक्तदाब आदि। तो दस प्रश्न थे, इंपॉर्टेंट थे, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा। चिकित्सा प्रौद्योगिकी और रोबोटिक्स से संबंधित ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, सीधे सीधे पूछ लिए जाते हैं कि इम्यूनोथेरेपी क्या है, यह तकनीक कैंसर के उपचार में प्रयुक्त होती है, या इस तरह के प्रश्न, डीप ब्रेन स्टिमुलेटर क्या है, या जीवन रेखा, या फिर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट एम सी आर वन क्या है। धन्यवाद।